Hello guys, कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing great. Welcome back once again. So in this video we will going to discuss about offshore life of ONGC. Working from sea is a unique and exciting work culture only you can get in ONGC India. So आज हम लोग बात करने वाले हैं वन बाय वन करके सभी वो इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में जो आपको देखने को मिलता है ONGC offshore life में। अगर मैं यहाँ पे सबसे पहले बात करता हूँ सभी वो टॉपिक से रिलेटेड मैं यहाँ पे बात करूँगा। So do watch this video till the end and अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं ताकि कोई भी वीडियो आपसे छूटे ना। मैं वन बाय वन करके सारे टॉपिक को क्लियर करते हुए चलूंगा और आपको एंड ऑफ the video सारे वो इन्फॉर्मेशन पता चल जाएगा कि ऑफशोर लाइफ क्या होता है और किस तरह से आपको यहाँ पे रहना पड़ता है, कल्चर कैसा होता है, सैलरी कैसा होता है, खाना पीने का क्या सुविधा है, वर्क कितना आपको करना पड़ता है, आपको छुट्टी वगैरह कितना मिलता है, सभी चीज़ों के बारे में मैं ए टू जेड आप लोग बताऊंगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे पोस्टिंग इन ONGC। अगर मैं बात करता हूं ONGC में पोस्टिंग का, तो दो तरह से पोस्टिंग होता है, एक होता है आपका ऑनशोर, एक होता है ऑफशोर। अगर मैं बात करूं ऑनशोर का मतलब क्या है, ऑनशोर का मतलब आपको लैंड यानी जमीन पे आपको काम करना मिलेगा, ठीक है। अगर मैं बात करूं ONGC कहाँ कहाँ पे ऑप्शन है, अगर आपको जॉब लेगा तो आप जा सकते हो गुजरात, महाराष्ट्र, साउथ इंडिया में जा सकते हो। इसके अलावा बात करें कलकत्ता हो गया, देहरादून हो गया, यहाँ पे आपका ONGC का या तो कॉर्पोरेट ऑफिस है या फिर प्लांट है, आपको यहाँ पे जॉब मिलेगा। ONGC onshore का मैं बात करूँ। अब बात करते हैं ऑफशोर जॉब का। ऑफशोर कहने का मतलब क्या है, सी यानी कि ओशियन पे जाके आपको काम करना, समुद्र पे जाके वहाँ पे आप काम करना है। अगर आप बात करेंगे ऑफशोर का तो या तो आपको मुंबई में मिल सकता है, राइट। इसके अलावा बात करें तो आपका राजमुंद्री जो आंध्र प्रदेश है वहाँ पे जाके आपको काम करना पड़ेगा, ऑफशोर लाइफ यानी सी में जाके, समुद्र जाके काम करना पड़ेगा। चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं सर जो मुझे पोस्टिंग मिलेगा थ्रू दी ONGC, क्या वो मेरे हैंड पे है, क्या मैं सिलेक्ट कर सकता हूँ कि मुझे ONGC offshore life में जाना है फिर ऑनशोर लाइफ में जाना है? बिल्कुल नहीं, ये लक पे डिपेंड करता है। जब आपका फाइनल आपका ऑफर लेटर आएगा, ऑफर लेटर में मतलब उससे पहले आपको पता नहीं चलेगा, जब ऑफर लेटर आएगा उसी टाइम आपको पता चलेगा कि आपको ऑफशोर लाइफ में जाना है, मतलब ऑफशोर में काम करना है या फिर ऑनशोर में काम करना है। ऑनशोर मतलब लैंड में, ऑफिस में काम करना है, फिर ऑफशोर मतलब सी में काम करना, ओशियन में काम करना है। हाँ, एक क्वेश्चन यहाँ पे हमेशा आता है कि अगर मैं गर्ल्स हूँ तो गर्ल्स के लिए क्या मुझे ऑफशोर ऑनशोर चूज करने का ऑप्शन दिया जाएगा? देखिए, अगर आप गर्ल हो तो ONGC पहला प्रेफर आपको देती है ऑनशोर जॉब, यानी कि लैंड में, जमीन में ऑफिस वर्क देती है या प्लांट में वर्क देती है, फैक्ट्री में। अगर आप चाहो तो आप ऑफशोर जा सकते हो, तो गर्ल्स हो तो आपके पास एक चॉइस का है, लेकिन अगर आप बॉयज हो तो अधिकतर आपको चॉइस नहीं देखने को मिलता है। ऑफर लेटर में लक पे डिपेंड करता है कि आप कहाँ पे जा रहे हो। चलिए, तो ये हो गया पोस्टिंग से रिलेटेड आप लोग का डाउट जो है वो क्लियर हो गया होगा कि किस तरह का जॉब यहाँ पे होता है। अब बात करते हैं हम लोग यहाँ पे कि सबसे पहले जब मान लेते हैं मैं अभी ऑफशोर का बात कर रहा हूँ, तो सबसे पहले घर से आपको ऑफशोर जहाँ पे आपका जाना है, जहाँ भी लोकेशन पे, वहाँ पे जाना पड़ेगा। अब जाने का जो भी रेंट वगैरह रहता, फेयर वगैरह रहता, वो ONGC आपको पे करेगी, यानी कि कॉस्ट पे बाय दी ONGC।
आप फ्लाइट बुक कर सकते हो, टू टीयर तक का एसी आप ट्रेन में जा सकते हो, इसके अलावा बस वगैरह में आप जा सकते हो। तो इसके अलावा आप खुद से भी ONGC आप जितना भी आपका कॉस्ट हुआ आप ONGC से बोल के आप वो सारा कॉस्ट अपना बेयर करेगी, वो आपका दे देगी। चलिए ये तो हो गया। अब बात करते हैं, कभी-कभी क्या होता है इंट्रा सिटी आपको ट्रेवल करना, मतलब आप जिस सिटी में रहते हो उस सिटी से अलग सिटी में आपको जाना है। उस टाइम पीरियड में आपको क्या होता है कि डिवाइड किया जाता है क्लास के बेसिस पे, जैसे होता है आपका ग्रेड, ग्रेड ऑफ सिटी में डिवाइड किया जाता है, जैसे class A city, class B city. अब क्लास ए सिटी में जो जो चीज, जो जो आपका सिटी आएगा वहाँ का एक फेयर आपका कर दिया गया, खास फेयर कर दिया गया है। मतलब कहने का मतलब क्या है, जैसे आप दिल्ली में टैक्सी में जाते हो तो टैक्सी में आप रेलवे स्टेशन से कहीं आप गए तो वो डिस्टेंस आप बता दिए, तो जो भी क्लास सिटी में वो आएगा उसका जितना फेयर होता है वो आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। बात समझ में आएगा जब आप इंट्रा सिटी जाते हो तब। और ये चीज़ ध्यान रखिएगा, जो भी स्टैंडर्ड फेयर होता है ना उसे तीन चार गुना आपको ज़्यादा ही मिलेगा। तो ये हो गया आपको जब आप ट्रेवल करोगे होम से लेकर कहाँ तक, आपका ऑफिस तक, या फिर जो ऑफिसर जहाँ पे आपको जाना है। अब देखो जब आप वहाँ पहुँच जाओगे सबसे पहले आपको रिपोर्ट करना है बेस ऑफिस पे, रिपोर्ट करना कि हम पहुँच गए। अब वहाँ से क्या होगा, चॉपर आएगा, हेलीकॉप्टर, वहाँ से आपको ड्रॉप कर दिया जाएगा कहाँ पे, ऑफशोर इंस्टॉलेशन एरिया पे, यानी कि जहाँ पे दिया है, यानी कि ओशियन पे ले जाएगा थ्रू दी चॉपर, यानी हेलीकॉप्टर के थ्रू आप वहाँ पे जाओगे। जब वहाँ पे चल जाओगे, बात आता वहाँ पे कि जब सर वहाँ पहुँच गए, पहुँचने के बाद वहाँ पे एक लॉकर आपको दिया जाएगा। उस लॉकर पे आप अपना जो भी सामान वगैरह, जैसे पर्स हो गया, मोबाइल हो गया, अपना बैग हो गया और कुछ इक्विपमेंट हो गया, वो आप रख सकते हो। अब यहाँ पे और एक क्वेश्चन आ जाता है, सर अगर मैं फ़ोन वगैरह दे देता हूँ तो फैमिली और फ्रेंड से कैसे कनेक्ट होता हो? तो डोंट वरी, वहाँ पे उसका भी उपाय है। आपको एक तो इंटरनेट वहाँ पे चलेगा और दूसरा सैटेलाइट फ़ोन का वहाँ पे व्यवस्था किया गया है, यानी through the satellite phone you can connect with your family and friends. तो सैटेलाइट फोन के थ्रू आप बात वगैरह कर सकते हो अपने फैमिली से और फ्रेंड्स से। चलिए ये चीज़ क्लियर हो गया। बात करते हैं अब हम लोग क्या, जो आपका ड्यूटी पैटर्न होता है, किस तरह का ड्यूटी पैटर्न होता है, मंथली किस कितना मुझे काम करना पड़ेगा ऑफशोर लाइफ में। तो देखो अगर मैं बात करूंगा ड्यूटी आवर का तो सबसे अच्छा है यहाँ पे। अगर मैं बात करूँ वन मंथ में होता थर्टी डे अगर मैं लेके चलता हूँ, कभी ट्वेंटी एट भी होता है, थर्टी वन भी होता है। थर्टी डे अगर मैं लेके चलता हूँ तो थर्टी डे में ओनली आपको काम करना फोर्टीन डे। अगर वर्क पैटर्न का बात करेंगे तो बोला जाता है fourteen day on fourteen day off. इसका क्या मतलब है, आपको चौदह दिन, अट्ठाईस दिन में बात करता हूँ, अट्ठाईस दिन में चौदह दिन आपको ऑफशोर में काम करना पड़ेगा, ऑफशोर में वहाँ रहना है, और बाकी चौदह दिन आपको छुट्टी करना, मतलब घर में अपना एंजॉय लाइफ करना है, अपना जो करना कीजिए, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कीजिए, छुट्टी मनाइए, मात्र चौदह दिन आपको काम करना पड़ेगा। बात यहाँ पे आता है कि सर जी दो दिन कहाँ गया, चौदह चौदह अट्ठाईस होता है, फोर्टीन टू जा ट्वेंटी एट होता है, टू डे कहाँ गया, टू डे भी आपको छुट्टी के तौर पे ही दिया जाता है। वो बेसिकली ट्रेवल के लिए दो दिन दिया जाता है, जिसका दूर घर होता है उसको आने जाने में टाइम लगता है, तो आपको टू डे जो है वो ट्रेवल के लिए Allowances दिया जाता है। तो आप चाहो अगर जिसका दूर है घर।
होम जिससे दूर है उनका तो दो दिन ट्रेवल में चल जाएगा, लेकिन जिसका सामने घर है उनका टू डे फिर से वो छुट्टी में ही यूज कर लोगे। तो only out of thirty day में अगर बात करेंगे तो ओनली फोर्टीन डे आपको काम करना है ऑफशोर में, ठीक है। ये समझ आया क्यों दिया जाता है इतना छुट्टी, चौदह दिन क्यों आपको हॉलीडे दिया जाता है? रीजन सिंपल है कि आप चौदह दिन जो भी आप सी में रहते हो, समुद्र में रहते हो, वहाँ तो ना तो उतना आप कनेक्ट नहीं, पूरा का पूरा वर्ल्ड से आप डिसकनेक्ट हो जाते हो। भाई कनेक्ट कर सकते हो, बात वगैरह तो कर ही सकते हो अपने फैमिली से, वहाँ भी आपका रहेगा बहुत सारा वर्क कल्चर, अपने एम्प्लॉय वगैरह रहेंगे, कलीग वगैरह रहेंगे, बट फिर भी आप अपने फैमिली फ्रेंड्स वगैरह से नहीं मिल सकते हो और सोशल लाइफ को एंजॉय ज़्यादा नहीं कर सकते हो। दैट इज वाई आपको सिर्फ और सिर्फ महीना में चौदह दिन ही वहाँ पर काम करना पड़ा है। तो आप समझ गए duty pattern fourteen day on, fourteen day off, two day travel दिया जाता है। चलिए अब ये बता, अब बताता सर वर्किंग शिफ्ट बताइए, मतलब ये तो मुझे पता चल गया कि चौदह दिन काम करना, पर डे मुझे कितना काम करना पड़ा, तो बारह घंटा का शिफ्ट रहता आपको, यानी ट्वेल्व आवर का शिफ्ट रहता है। सुबह सुबह सात बजे से स्टार्ट होता है, साढ़े सात से स्टार्ट होता है, साढ़े सेवन थर्टी मॉर्निंग से स्टार्ट होता है, तो जाता है आपका नाइट तक जाता है। यह आपका हो गया मॉर्निंग शिफ्ट, सुबह सात से लेकर शाम सात, और शाम सात से लेकर सुबह का फिर सात, पूरा नाइट, वो नाइट शिफ्ट हो गया। तो दो शिफ्ट चलता है, आपको किसी भी शिफ्ट में काम करने को मिल सकता है। तो याद रखिएगा सुबह सात से लेकर नाइट का सात तक आपको करना पड़ेगा, ठीक है। समझ आई मेरी बात कि नहीं? यह हो गया आपका वर्किंग शिफ्ट। इसके बाद आप बताता है सर ये तो चीज़ हो गया, या अब मुझे बताइए रहने के लिए क्या व्यवस्था है। तो देखो डियर, आपको वहाँ पे बंकर में रहना पड़ेगा, बिकॉज ऐसा तो होगा नहीं कि आपको कॉम्प्लेक्स दिया जाएगा ना अपार्टमेंट दिया जाएगा। फिक्स्ड एरिया है तो फिक्स्ड एरिया में आपको बंकर दिया जाएगा, बंकर पे आपको रहना है, जमीन नहीं है तो कम लोकेशन फिक्स लोकेशन है। वहाँ पे एक बंकर में चार आदमी रहने का व्यवस्था होता है। जैसे जैसे आपका प्रमोट होते जाते हो, आप सीनियर बनते जाते हो, वैसे वैसे वो चार से तीन, तीन से दो, दो से एक, बट एक उसी को मिलता है जिसका रैंक काफ़ी अच्छा होता है, हाई होता है। आपको भी मिला जगह जब आप एक्सपीरियंस हो जाओगे, आपका रैंक हाई हो जाएगा, तब आप एक बंकर में सिर्फ एक आदमी रह सकता है। बट काफ़ी अच्छा लोकेशन होता है, जो चीज़ वहाँ पे मिलेगा आपको स्टैंडर्ड मिलेगा। तो आप समझ गए रहने का ही था। देखो सबसे पहले ऑफशोर में आप गए जहाँ पे पोस्टिंग हुआ, तो पोस्टिंग होने के बाद ऑफशोर का मैं बात कर रहा हूँ, पोस्टिंग हो गया, पोस्टिंग होने के बाद दो जगह आपको मिलेगा काम करने के लिए। एक होता है प्लेटफॉर्म, मैं इससे पहले सीनियर सेक्शन अगर मैं बात करूं ONGC लाइफ का, तो ONGC से रिलेटेड एक वीडियो मैं बना चुका हूं, जिसमें मैंने बताया था कि ONGC में कहां कहां काम करने को मिलेगा, तो वो मैं सारा चीज़ बताऊं उस वीडियो में बनाया था। दो जगह रहता है, एक होता है आपका प्लेटफॉर्म और दूसरा होता है ड्रिलिंग रेक। अब ये दोनों क्या होता है समझिएगा। जो आपका अगर मैं बात करूं दैट इज योर प्लेटफॉर्म, तो प्लेटफॉर्म एक बहुत बड़ा कॉम्प्लेक्स जैसा होता है, बहुत बड़ा कॉम्प्लेक्स जैसा। वो क्या किया जाता है, ओशियन बेड जो होता है, ओशियन बेड के साथ ड्रिल करके उसको इंस्टॉलेशन किया जाता है और वो फिक्स रहता है, वो फ्लोट नहीं करता, तैरता नहीं है, वो फिक्स रहता है, जिसका मैं बात कर रहा हूँ प्लेटफॉर्म का। अब प्लेटफॉर्म ही दो तरह का होता है, एक होता है प्रोसेस प्लेटफॉर्म, एक होता है अनमैन प्लेटफॉर्म। अनमैन क्यों नाम दिया गया अनमैन, मतलब वहाँ पे आदमी रहता है, वहाँ पे डायरेक्ट चॉपर जो हेलीकॉप्टर से उतरिएगा आप वहाँ पे, वो अनमैन प्लेटफॉर्म है। एक प्रोसेस प्लेटफॉर्म है जहाँ पे क्या प्रोसेस होता है, मतलब जहाँ जहाँ से जितने भी वेल है जहाँ से मेरा तेल निकलता है, कुआं से तेल निकलता है, वो सभी एक जगह पे आता है, वहाँ पे प्योरिफिकेशन वगैरह कुछ काम होता है, फिर वो प्लांट की ओर भेजा जाता है। तो एक होता है प्लेटफॉर्म और एक होता है ड्रिल रेक। अब ड्रिल रेक का काम क्या है, नाम से ही पता चला, ड्रिल रेक यानी ड्रिल करने का काम। जो वेल होता है, वेल को ड्रिल किया जाता है जिससे तेल निकाला जाता है, ऑयल निकाला जाता है, नेचुरल गैस निकाला जाता है। तो दो प्लेटफॉर्म होता है। जो आपका प्रोसेस प्लेटफॉर्म होता है, फिर प्लेटफॉर्म जो वो बहुत बड़ा कॉम्प्लेक्स होता है और वो तैरता नहीं है। लेकिन अगर मैं बात कर रहा हूँ ड्रिल रेक का, तो ड्रिल रेक बड़ा होता है बट प्लेटफॉर्म इतना बड़ा नहीं होता है, और वो दोनों तरीका का होता है, फिक्स्ड भी होता है और फ्लोट भी करता है। एक फ्लोट करता है उसको हम लोग फ्लोटिंग भी, फ्लोटर कहा जाता है, यानी शिप की तरह होता है, जैसे जहाज होता है, वो एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है ड्रिल करने के लिए। और आपका जो एक आपका ड्रिल रेक होता है वो फिक्स भी रहता है, वो भी मूवमेंट कर सकता है। उसमें क्या हो जाता है, पिलर के थ्रू उसको हम लोग फिक्स करते हैं ओशियन बेड के साथ। उसके बाद जहां मुझे ड्रिल करना रहता है, वेल कुआं बनाना रहेगा, वो कुआं बना के फिर उसको ड्रिल को हटा सकते हैं, मतलब पिलर को हटा के फिर दूसरा जगह शिफ्ट करके वहां पे जाके ड्रिल कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका क्या, वर्क कल्चर। नाउ अब हम लोग बात करते हैं ड्रिल रेक के बारे में, बताते हैं कि ड्रिल रेक जो दोनों तरह का होता है, फिक्स भी हो सकता है और फ्लोट भी कर सकता है। जो फ्लोट करता है उसको फ्लोटर कहेंगे, एकदम शिप जैसा रहता है। अब ये बात करते हैं कि सर करते क्या हम लोग ओशियन में, वो बताइए। तो डियर देखो होता क्या, ओशियन बेड में बहुत सारा ऑयल है, नेचुरल गैस है, ठीक है। अब इन सभी को मुझे हम लोग को निकालना है, आप लोग को निकालना पड़ेगा। और निकालेंगे कैसे, ड्रिल करके निकालेंगे। ओशियन में ड्रिल करेंगे, वेल पहले करेंगे, कुआं बनाएंगे ड्रिल करके, और ड्रिल के बाद हम लोग उसको निकालेंगे, निकालेंगे बाद प्योरिफिकेशन करेंगे, प्योरीफाई करके हम लोग प्लांट भेजते हैं, फिर यहाँ पे ट्रांसपोर्ट होता है हर एक एरिया में। ये चीज़ होता है काम। अब दोनों का मैं काम बता दिया हूँ, फिर भी बता देता हूँ। ड्रिल रेक, ड्रिल रेक का सिंपल काम करता है ड्रिल करना, वेल ड्रिल की क्या करना, वेल बनाना, कुआं बनाना, और बहुत सारा 9 या 11 कुआं बनाया जाता है, वेल बनाया जाता है। और सिलेक्ट करना का काम रहता है आपका, आप जो इंजीनियर रहते हो वहाँ पे सिलेक्ट करना है आज किस वेल से ऑयल निकलेगा, किससे नहीं निकलेगा, प्रेशर कितना कितना नहीं है, ये आपका वहाँ पे काम रहेगा। और कैसा वर्क कल्चर वहाँ पे चल रहा है ये भी आपको देख रेख वहाँ पे करना है। और अब बात करते हैं प्लेटफॉर्म का। प्लेटफॉर्म का काम क्या रहता है, जो कि बहुत बड़ा रहता है, यहाँ पे सारे वेल से ये कनेक्टेड रहता है। यहाँ पे टोटल जितना भी ऑयल है या गैस है वो एक जगह पे आके जमा होता है, वहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग का काम चलता है और प्रोसेसिंग काम होने के बाद भेजा जाता है अलग-अलग जगह पे। जैसे अगर मैं बात करूँ ऑयल तो, तो oil send to the Oran platform of ONGC, Oran platform जो कि आपका है पनवेल मुंबई पे। एंड अगर मैं बात करूँ नेचुरल गैस का, तो नेचुरल गैस सेंड किया जाता है हजीरा प्लांट ऑफ ONGC जो आपका पड़ता है सूरत में। ये चीज़ हो गया। चलिए अब इतना चीज़ जानने के बाद आप बात करते हैं फैसिलिटी वहाँ पे क्या-क्या मिलता है, बिकॉज आप समुद्र पे हो, ओशियन पे हो, घर पे आप नहीं हो कि यहाँ पे आपको हर चीज़ मिलता है, बट फिर भी वहाँ पे वो सारा फैसिलिटी दिया गया जो आप एज ए यूज कर सकते हो। वहाँ पे 14 डे आप रहोगे। देखो वहाँ पे तीन चीज़ आपको समझ में आ गया अभी तक। एक तो आ गया आपका ड्रिलिंग रेक, दूसरा प्लेटफॉर्म और तीसरा आपका क्या, दैट इज योर फ्लोटर, जो फ्लोट करता है, ड्रिलिंग रिग ही रहता लेकिन फ्लोट करता था फ्लोटर। तीन चीज हो गया। अब तीनों में सारे वो बेसिक फैसिलिटी जो है आपको मिलेगा। जैसे कहने का मतलब खाने के लिए मेस वहाँ पे रहेगा, ठीक है। इसके बाद करें टीवी रूम रहेगा जहाँ पे आप टीवी वगैरह एंजॉय कर सकते हो। जिम आपको प्रोवाइड किया जाएगा, आप जिम देख सकते हो। फिर रेस्ट रूम रहता है, आप वहाँ पे रेस्ट कर सकते हो, ठीक है। तो ये सभी चीज़ आपको वहाँ पे, इसके अलावा आप इंडोर गेम वहाँ पे, भाई आउटडोर गेम तो नहीं प्ले कर सकते लेकिन इंडोर का गेम बहुत सारा वहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा और जो रहता काफ़ी अच्छा वहाँ पे रहेगा। अगर बात करेंगे फूड का, सर फूड किस तरह का रहता है, तो देखो डियर, फोर स्टार या three star, five star, five star मैं बोल सकता हूं, लेकिन हाँ उससे नीचे भी नहीं है। फोर या फाइव स्टार का होटल में जिस तरह का खाना आपको मिलेगा उसी तरह का मिलेगा, मतलब जो वहां पे मिलेगा काफ़ी अच्छा स्टैंडर्ड का मिलेगा। बिकॉज सबको पता है कि आप दुनिया से कटे हुए हो, तो आपको जो वहाँ पे दिया जाएगा, जो आप बाहर में खाते हो उससे दस गुना अच्छा ही वहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। तो खाना पीना हर चीज़ वहाँ पे काफ़ी अच्छा आपको मिलेगा। तो समझ गए, खाने पीने को लेकर भी वहाँ पे आपको कोई टेंशन है नहीं। अब बात करते हैं सेफ्टी का। देखो जैसे कि अगर मैं बात करता हूँ ट्रेन का एंड आपका एरोप्लेन का, तो देखो अगर मैं बात करूँ सेफ्टी का ध्यान ज़्यादा किस में रखा जाता है, तो आप बोलेंगे सर एरोप्लेन में। वाई भाई? बिकॉज अगर ट्रेन चलती है वो तो लैंड पे चल रही है, ज़मीन में चल रही है, ज़्यादा ज़्यादा कुछ अगर ऐसा ना हो, एक्सीडेंट भी हो तो फिर भी वो तुरंत का तुरंत जो है सेफ्टी का रहकर कुछ मैनेजमेंट किया जा सकता है। लेकिन आप लैंड पे हो ना, कुछ किया जा सकता, बच सकते हो, चांसेस है। लेकिन अगर एरोप्लेन का बात करेंगे तो हवा पे हो ना, तो इसलिए आप देखिएगा एरोप्लेन में काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखा जाता है। सेम केस आ जाता है आपका ऑफशोर और ऑनशोर में। ऑनशोर में कोई तो दिक्कत है नहीं, आप फैक्ट्री में हो, कुछ भी ब्लास्ट वगैरह होगा तो तुरंत व्हीकल आके आपको उठा के इमरजेंसी में ले जा सकता है, कुछ भी लिफ्ट करा जा सकता है। लेकिन जब आप सी में हो वहाँ कुछ भी हो सकता है, दैट इज वाई वहाँ सेफ्टी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा जाता है। तो सेफ्टी लेकर बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, सेफ्टी काफ़ी अच्छा रहता है, ए ग्रेड का सेफ्टी वहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है। फिर भी अगर कहा जाए तो एक तो थोड़ा बहुत रिस्क रहता है, ये ऑब्वियसली बात है, आपको रिस्क कवर करना पड़ेगा। दैट इज वाई यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा जो है Allowances दिया जाता है। अगर मैं बात करूँ ऑनशोर से, अगर बात करें कुछ और चीज़ के बारे में, जैसे सबसे पहले ट्रेवल Allowances, आपको स्पेशल ट्रेवल Allowances एक्स्ट्रा दिया जाता है। जैसे फोर्टीन डे फोर्टीन डे वर्क आपका रहता है जो ऑनशोर ऑफशोर जॉब में, तो वहाँ का खाना पीना, अगर मैं बात करूँ ऑनशोर जॉब में थर्टीन डे, तीसों दिन का खाना पीना आपको नहीं देगी ONGC, आपको खुद से बेयर करना है। लेकिन अगर मैं ऑफशोर का बात करूंगा तो चौदह दिन जो आप वहाँ पे काम करोगे पूरा का पूरा खाना बेयर करेगी ONGC, मतलब आपका पॉकेट से एक भी खर्चा नहीं हो रहा है। चौदह दिन आपको ऑफ मिल रहा, दो दिन एक्स्ट्रा ट्रेवल का आपको ऑफ मिल रहा। जो भी आपका ट्रेवल चार्ज है, यानी घर से लेकर जो आपका इंस्टॉलेशन एरिया तक जा रहे हो, ऑफशोर इंस्टॉलेशन एरिया, वहां तक थ्रू दी चॉपर, वो सभी का सभी जो ट्रेवल Allowances है वो कौन बियर कर रही है, ONGC बियर कर रही है। तो ये एक्स्ट्रा बेनिफिट आपको मिल रहा है। एंड इसके अलावा जो भी वहाँ फैसिलिटी वो भी काफ़ी अच्छा मिल रहा है। तो ये कुछ Benefits है, बिकॉज थोड़ा बहुत तो रिस्क है ही, राइट। लेकिन हाँ, ये जैसे मैंने कहा ओशियन में काम करना एक काफ़ी यूनिक और काफ़ी एक एक्साइटिंग चीज़ है, तो सभी को करना चाहिए। हर एक के लाइफ में जो ONGC में चाहता है वो हमेशा चाहता है कि एक बार तो मैं ऑफशोर जॉब में जरूर जाऊँ, वहाँ पे वर्क कल्चर करूँ। तो आई होप कि आप लोग को ये जो वीडियो है काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा। जो भी मैंने सारा चीज़ बताया वो सभी चीज़ मैंने देखो, कुछ चीज़ों में नहीं बताया जो प्रोटोकॉल होता है कंपनी का, दैट इज़ वाई मैं नहीं उसको बता रहा हूँ। अदरवाइज जितने वो सब इंपॉर्टेंट जो आपको पता होना चाहिए वो सब मैंने बता दिया। फिर भी अगर आपसे कोई डाउट लगे, कोई चीज़ पूछना तो यू कैन कमेंट मी, आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं उसका रिप्लाई करूँगा। इंपॉर्टेंट रहा तो उससे रिलेटेड कोई अगर ज़्यादा टॉपिक मुझे लगा तो मैं आप लोग को उससे रिलेटेड एक वीडियो बना दूंगा। होप आप लोग को वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा होगा तो आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो एंड, uh, वीडियो को लाइक कर सकते हो, कमेंट करिएगा जरूर जैसा आपको लगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए good bye and God bless you all dear student. Bye bye my dear friends.